Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं Fireboltt gladiator के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यह एक न्यू smart watch है जो कि बहुत ही जल्द स्टॉक में अवेलेबल होने वाली है, जिसका नाम है Fireboltt gladiator. दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इसके फीचर्स, इसकी डेट, इसकी प्राइस और ये लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कहाँ से लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, वो मैं आपको इस वीडियो में कवर करूंगा। वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कीजिए और दोस्तों हमारा Telegram Channel ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही साथ मैं बता दूं, इस प्रोडक्ट की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप चेक करना चाहें तो जी हाँ, आप चेक कर सकते हैं। यह मैं वीडियो अमेजन से ही उठाकर बना रहा हूं, तो आपको इसकी फीचर्स पर्सनली अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों Fireboltt gladiator बहुत ही तगड़ी smart watch लॉन्च होने वाली है, जिसकी लॉन्च डेट मैं बताऊंगा आपको। सबसे पहले हम इसके कुछ फीचर्स को कवर कर लेते हैं। जैसे कि शुरू में आपको ये देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम डिज़ाइन का बनाया गया है इसे और एक न्यू लुक देने की इसे कोशिश की गई है। मैं ये कह सकता हूँ कि एप्पल की वॉच को टक्कर देने के लिए ये तैयार है। लेकिन दोस्त जैसा आप जानते हैं, ब्रांड, हर ब्रांड की एक खुद की कुछ ना कुछ फीचर्स होती है, लेकिन टक्कर देने की मैं बात करूं तो जी हाँ, टक्कर दे सकती है। मैं आगे थोड़ा बढ़ता हूं यहाँ पे, तो नीचे आएंगे तो इसकी हम सबसे पहले अब स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है, इसमें आपको 1.96 इंचेस की स्क्रीन मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ यह एक bluetooth calling smartwatch है। नीचे आते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको आगे मिल जाएगा Fireboltt Gladiator a quest for adventure. यहाँ पे दोस्तों क्विक स्पेक्स यहाँ पे क्या क्या है वो मैं बता दूं। Bluetooth calling, 1.96 inches HD display, जी हाँ दोस्तों एचडी डिस्प्ले के साथ मिलेगा। 600 नीट्स पीक ब्राइटनेस, गाइस ये बहुत ज़्यादा इन्होंने प्रोवाइड करी है, तो ये चीज़ अच्छा है। इसके साथ मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको 123 स्पोर्ट्स मोड्स देखने को मिल जाएंगे। अब मैं बात करूं बैटरी बैकअप की तो 7 डेज बैटरी मिल जाएगा, up to 2 days battery with Bluetooth calling. यहाँ पे आपको वर्किंग क्राउन, वॉइस असिस्टेंट हर वॉच में होती है, इस वॉच में भी मिलेगा। A healthy you, heart rate, S P O two, sleep, इस तरह के फंक्शंस यहाँ पे स्पेक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों दो गेम्स आपको बिल्कुल मिलने वाले हैं। यहाँ पे तीन गेम आपको इसमें देखने को मिलेगा, इनबिल्ट गेम्स हैं, तीन इसमें इनबिल्ट गेम्स मिलेगा।
गेम की बात हो जाती है। दोस्तों इसमें एक्स्ट्रा क्या है, इसमें आपको कैलकुलेटर देखने को मिलने वाला है। दोस्तों अब मैं बात करूं कैलकुलेटर और किसी smart watch में है तो जी हाँ, फायरबोल्ट की विजनरी में कैलकुलेटर आपको देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं फायरबोल्ट विजनरी को ये टक्कर देने की कोशिश कर रहा है और मुझे लगता है कि टक्कर दे सकता है क्योंकि लुक वाइज में काफ़ी खूबसूरत निकाली गई है इसे। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एट मेन्यूज यानी कि लेआउट्स आपको मिल जाएंगे, वॉच फेसेस मिल जाएंगे। यहाँ पे स्टेटमेंट डिस्प्ले, नीचे आते हैं दोस्तों तो यहाँ पे 85% less bezels, ultra narrow frame design. Guys अब जैसे बात कर लेते हैं साइड की स्क्रीन की, तो आपने देखे होंगे बहुत से स्मार्ट वॉचेस में साइड पे एक स्क्रीन जो होती है ब्लैक कलर की, वो फ्रेम काफ़ी मोटी होती है। बट इसमें ऐसा कहा जा रहा है कि जो बेजल्स है वो थोड़े लेस होंगे, फ्रेम थोड़े कम होंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों presenting the brightness high definition display of 1.96 with 600 nits peak brightness, bringing you a luxurious visual experience with an all weather display that has an ultra narrow frame design. Advanced Bluetooth calling, connect through your wrist without any interruptions. Guys, अब मैं बात करना चाहूंगा, यहाँ पे आपको कॉलिंग फीचर्स के साथ रिजेक्शन मोड भी मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक छोटी सी बात करना चाहूंगा इसके स्ट्रैप को लेकर। गाइज एक्चुअली फायरबोल्ट अपने स्ट्रैप के लिए भी जानी जाती है, तो इस बार इन्होंने लुक को भी चेंज किया है और स्ट्रैप को भी चेंज किया है। यहाँ पे दोस्तों आप में यहाँ पे डायल पैड मिल जाएंगे, कॉन्टैक्ट लिस्ट सेव करने का मिल जाएगा। नीचे आते हैं दोस्तों तो यहाँ पे अनब्रेकेबल अनफॉरगेटेबल, तो इस तरीके से कुछ इन्होंने स्पेक्स शो कर दिए हैं। नीचे आते हो तो यहाँ पे देखने को मिलता है crack resistance, design to be strong, right, dust resistance, get the dirty away, splash resistance. यहाँ पे दोस्तों मैं बात करूं तो इस smart watch में आपको I P sixty seven का वाटर रेसिस्टेंस मिल जाएगा। Raise your endurance 123 sports modes. नीचे आते हैं तो स्पोर्ट्स मोड्स की इन्होंने बता रखी है। यहाँ पे दोस्तों 5 GPS assisted modes, GPS running, GPS walking, GPS cycling, GPS on foot and GPS trail with the features of assistant. GPS on your smartwatch. Now you can track your route on your command.
यहाँ पे दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो बैटरी बैकअप की जब मैं बात कर रहा हूँ तो up to seven days battery इन्होंने कहा है, up to two days battery with Bluetooth calling as usual. लेकिन खास क्या है, इन्होंने स्टैंड बाय मोड की जो बात करी है वो ट्वेंटी डेज की बात करी है। मुझे यकीन नहीं हो रहा कि ये ट्वेंटी डेज इन्होंने कैसे बात कर दी है। तो कहीं ना कहीं ये टक्कर तो देगी देगी। एप्पल की मैं वॉच करूं, एप्पल की वॉच जितनी भी है, अगर मैं उससे कंपेयर करूं तो बैटरी बैकअप में स्टैंड बाई मोड में ट्वेंटी डेज एक नेक्स्ट लेवल है। क्योंकि स्टैंड बाई मोड में हमारी जितनी भी smart watch मैंने लिए हैं, मैंने तीन चार smart watch लिए हैं, सभी को मैंने देखा तो 15 डेज ही मुझे नज़र आया। लेकिन स्टैंड बाई मोड में भी 15 डेज नहीं चल पाती, क्योंकि कुछ जो इनके वादे होते हैं वो उतने नहीं होते हैं जितना हम सोचते हैं और वो जितना करते हैं, ठीक है। क्योंकि सेवन टू एट डेज मुझे ऐसा लगता है स्टैंड बाई मोड में चल जाता है ना। इन्होंने ट्वेंटी डेज की बात करी है स्टैंड बाई मोड में, तो ये एक नेक्स्ट लेवल पे है। यहाँ पे दोस्तों मेन्यू लेआउट्स की मैं बात करूँ तो आपने अभी तक बहुत से स्मार्ट वॉचेस देखे होंगे। यहाँ पे आपको स्मार्ट वॉचेस में लेआउट्स जो होते हैं, मेन्यू के layouts, not talking about the watch faces, I am not talking about the watch faces, I am talking about the menu layouts. यहाँ पे आपको ओवरऑल दो मेन्यू लेआउट्स हर smart watch में देखने को मिलता था, चाहे किसी भी smart watch, किसी भी ब्रांड की smart watch उठा लो, दो या तीन मिल जाते थे। लेकिन इन्होंने एट मेन्यू लेआउट्स देने का यहाँ पे शो किया है। इसमें आपको एट मेन्यू लेआउट्स मिल जाएंगे, तो कहीं ना कहीं तो नेक्स्ट लेवल है। नीचे आते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको वर्किंग क्राउन मिल जाता है। आप ये जो देख सकते हैं, जो रोटेटिंग इसकी बटन है, काफ़ी खूबसूरत लगती है, बहुत ही प्रीमियम टाइप का देखने को मुझे लग रहा है। मैं कलर वेरिएंट की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे तीन से चार कलर वेरिएंट नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे आपको S P O two monitoring मिल जाएगा, स्लीप मॉनिटरिंग मिल जाएगा, वुमेन्स हेल्थ मिल जाएगा, I P sixty seven मैंने बता दिया है। दोस्त मैं कवर करना चाहूँगा वॉच फेसेस को लेकर, तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो वॉच फेस मुझे अपने, अ, इस पोस्टर में शो किया है वो काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है। आप देख सकते हैं कि इनकी जो वॉच फेस है वो कितनी खूबसूरत लग रही है। इसमें हर चीज़ शो की गई है। पहली चीज़ तो डिजिटल, दूसरी चीज़ हेल्थ, और तीसरी इनकी जो एनालॉग मोड भी इन्होंने शो किया है और स्टेप मोड्स भी शो किया है। That what I want. और दोस्त अगर आप कमेंट सेक्शन में अगर आप कमेंट कर देते हो तो यकीन मानिए मैं आपको अनबॉक्सिंग वीडियो प्रोवाइड कर सकता हूँ डिटेल में, हर चीज़ को शो करके। तो आपका कमेंट बहुत ज़रूरी है। मुझे बताइए कि आप इस वॉच में क्या नज़र आ रहा है आपको जो आपको अट्रैक्ट कर रही है।
नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको रिमाइंडर मिल जाता है वाटर का, ड्रिंक वाटर रिमाइंडर, अलार्म मिल जाते हैं, कैमरा कंट्रोल्स मिल जाता है, जैसा कि मैंने बताया इनबिल्ट गेम्स है, यहाँ पे थ्री इनबिल्ट गेम्स मिल जाते हैं। पाइनियरिंग डिज़ाइन तो एक अलग लेवल की इनकी डिज़ाइन है जो मैंने बताया। Gladiator a quest for adventure. दोस्त इसी के साथ यहाँ पे आपको कुछ चार वॉच फेसेस नज़र आ रहे हैं जो कि एक नेक्स्ट लेवल की वॉच फेसेस है। इतने डिटेल्ड में वॉच फेसेस मैंने नहीं देखे अब तक किसी भी smart watch में, जहाँ तक मैंने देखे smart watch और एप्पल्स में देखे थे, लेकिन इन्होंने इस बार जो वॉच फेसेस शो किए हैं एक नेक्स्ट लेवल का है। ये सारे वॉच फेसेस एक नेक्स्ट लेवल का है, ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें कि कार्टूनी इन्होंने शो किया है। नोन, इसमें कोई भी कार्टून नहीं है। आप देख सकते हैं कि एक अलग लेवल की ही इन्होंने वॉच फेस डाली है इस बार। तो आप अगर वॉच फेस से आपको शिकायत होती है तो इस बार नहीं आने वाली है। कलर ऑफ एलिगेंस, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कलर वेरिएंट में आपको ब्लू, ब्लैक, गोल्डन एंड आपका एक क्रीम कलर का भी देखने को मिलता है। स्ट्रैप की बात करूँ तो आप देख सकते हैं स्ट्रैप बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैं गोल्डन कलर, ये जो क्रीम कलर का है, मैं इसे रोज़ गोल्ड जिसे कहते हैं, मैं इसे परचेस करने वाला हूँ। और अगर आपकी कमेंट रही तो बेशक हम आपके लिए अनबॉक्सिंग वीडियो पूरी डिटेल्स के साथ प्रोवाइड करेंगे। जी हाँ, तो अनबॉक्सिंग चैनल वाली जो अनबॉक्सिंग चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ऊपर आई बटन में भी है, सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे दोस्तों twelve million, twelve million units sold, यहाँ पे आप देख सकते हैं two thousand percent growth Y O Y आप देख सकते हैं। Ignite the fire in you, fastest growing wearable. तो दोस्तों इसी के साथ अब इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। और मैं बात करूं इसकी लॉन्च डेट की तो गाइज यहाँ पे आपको ये ट्वेंटी एट्थ नहीं तो थर्टी दिसंबर को यह लॉन्च हो जाएगी और ऑफिशियल और अमेजन दोनों पे देखने को मिलेगा। अब मैं बात करूं इसकी प्राइस रेंज की तो गाइज यकीन मानिए इसकी प्राइस अगर ये विजनरी और एप्पल की smart watch को टक्कर देने जा रही है तो कहीं ना कहीं यह आपको 3000 से लेके 5000 के बीच में इसका प्राइस रहने वाला है। लेकिन अब मैं बात करूं अगर इस रेंज में जाती है तो कोई बात नहीं, हम आपको हमेशा बताते हैं कि किस तरीके से परचेस करना है। तो आपको जैसा मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा उसी तरीके से आपको परचेज करना है, क्योंकि आप जानते हैं हमारा टारगेट होता है कि आपको जो प्राइस इन्होंने रखी है उससे भी डिस्काउंट दिलवाएं आपको एडिशनल, और उस पे भी कम से कम 200 से 300 रुपये डिस्काउंट दिलवा के आपको परचेस करवाएं। तो गाइज मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आप इस वॉच को लेने का सोचेंगे या सोच रहे हैं, तो फटाफट से बताइए। और Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों ज़रूर से ज़रूर Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि डील्स और मिस ना करो आप ऐसे smart watch को जो कि एक न्यू डिज़ाइन है, जो कि आपके हाथों पे सबसे पहले होनी चाहिए। तो गाइज मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।